Rajasthan में फील गुड फैक्टर वाले राइजिंग rajasthan इन्वेस्टर समिट का आज समापन हो गया है। आज इसका तीसरा दिन था। मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा, उप मुख्यमंत्री दिया कुमारी, इसके अलावा उप मुख्यमंत्री प्रेमचंद बैरवा समेत तमाम जो नेता हैं, नेतागण हैं और जो डेलीगेट्स हैं उनके संबोधन भी हुए। तमाम इन्वेस्टमेंट लाने की बात कही गई और यह दावा किया गया कि इस बार इस इन्वेस्टर समिट में जितने भी एमओयूज हुए हैं, 35 लाख करोड़ का दावा किया गया, उनको धरातल पर इंप्लीमेंट किया जाएगा। यह दावा किया गया कि इससे पहले जितने भी इन्वेस्टर समिट हैं उनकी तरह इस इन्वेस्टर समिट का हाल नहीं होगा। ये वाला इन्वेस्टर समिट राइजिंग rajasthan की पहचान है। खैर, इन सब से इतर दौसा में 5 साल का मासूम आर्यन बोरवेल में गिरा है, उसकी जिंदगी, उसकी सांसें अटकी हुई हैं। लगातार लगभग 50 घंटों से ज्यादा का वक्त हो गया है, उसको बचाने की जद्दोजहद जो है वो की जा रही है। फिलहाल पाइलिंग मशीन में जब खराबी आई तो लगा कि शायद बच ना पाए, लेकिन उसके बाद पाइलिंग मशीन को बदला गया और फिर से रेस्क्यू का काम चल रहा है। TV9 भी उम्मीद करता है कि 5 साल के मासूम आर्यन को जिंदा बचाया जा सके, उसको बचाया जा सके। ईश्वर उस पर अपनी कृपा जो है बनाए रखे। खैर, आज लेकिन सियासत में सवाल क्या है? सियासत में सवाल ये, पहला सवाल कि मंत्रिमंडल में लौट आए हैं किरोड़ी, क्या टकराव जो चल रहा था वो खत्म हो गया? लंबे वक्त से ये लग रहा था कि बाबा किरोड़ी जब से उन्होंने मंत्री पद से इस्तीफा दिया उसके बाद से उनके मंत्री पद को लेकर कंफ्यूजन है। सरकार लगातार, सरकार के नुमाइंदे, खुद मुख्यमंत्री लगातार ये दावे करते रहे कि देखिए वो हमारे मंत्री हैं, मंत्रिमंडल का हिस्सा हैं, लेकिन कई मोर्चों पर, कई मामलों पर ऐसा लगा कि अपनी ही सरकार से बगावत बाबा किरोड़ी ने कर रखी है। लेकिन आज जब राइजिंग rajasthan में इस कार्यक्रम में बतौर मंत्री, या यूं कहें कि मंत्री, कृषि मंत्री की हैसियत से पहुंचे, तो फिर ये कहा जाने लगा और इस तरह की चर्चाएं और इस तरह की खबरें तमाम टीवी चैनल्स और वेबसाइट्स पर छपने लगी कि बाबा मंत्रिमंडल में लौट आए हैं। तो क्या ये टकराव जो चल रहा था वो खत्म हो गया? और दूसरा सवाल, दूसरा सवाल भी महत्वपूर्ण है। दूसरा सवाल यह है कि क्या मुख्यमंत्री और बाबा किरोड़ी के बीच जो बर्फ है, जो जमी हुई थी, क्या वो बर्फ पिघल गई है? क्या दोनों के बीच जो एक ठसक चली आ रही थी, क्या वो ठसक खत्म हो गई है? यह भी अपने आप में एक बड़ा सवाल। इसके अलावा तीसरा सवाल यह है कि ईआरसीपी पर मंत्री, जो मंत्री हैं उनको पाकिस्तान की याद क्यों आ गई? ईआरसीपी पर मंत्री जवाहर सिंह बेडम को क्यों याद आया पाकिस्तान?
चौथा सवाल, कठमुल्लों पर राजकुमार Roat क्यों है परेशान? और ये शब्द का इस्तेमाल जो मैंने किया, दरअसल इस शब्द पर ही आपत्ति है, लेकिन इस शब्द के पीछे ही एक तरीके का पॉलिटिकल नैरेटिव गढ़ा जाता है और इस पॉलिटिकल नैरेटिव में अब न्यायपालिका से जुड़े लोग भी शामिल होते, इसमें कूदते नजर आ रहे हैं और इसी बात से राजकुमार Roat परेशान है। यह भी क्या मामला है आज आपको बताएंगे और इन्हीं सवालों के जवाब जो हैं वो टटोलने की कोशिश करेंगे। लेकिन उससे पहले वीडियो में आगे बढ़े आपको बता दें कि Rajasthan की राजनीति, उसके सटीक विश्लेषण और अंदर की खबरें दिखाने वाला स्पेशल शो INSIDE STORY के साथ मैं हूं भविष्य त्यागी। अब देखिए, राइजिंग Rajasthan का जो कार्यक्रम है वो आज खत्म हो गया है। राइजिंग Rajasthan तीन दिवसीय इन्वेस्टर समिट का आयोजन किया गया था। देश विदेश से इन्वेस्टर्स पहुंचे, तमाम डेलीगेट्स पहुंचे, 35 लाख करोड़ के एमओयू साइन होने का दावा किया गया और आ, जो एमएसएमई है आज तीसरे दिन उसको किस तरीके से बढ़ावा दिया जा सके, लघु और मध्यम जो व्यापार हैं, उद्योग हैं, उनको किस तरीके से देश में आगे बढ़ाया जा सके, आज उस पर चर्चा की गई। माफ कीजिएगा, Rajasthan में किस तरीके से उसको बढ़ावा दिया जा सके उस पर आज इस इन्वेस्टर समिट समिट में मंथन किया गया। खैर, ये सब रहा, तमाम तस्वीरें आए, तमाम संबोधन आए, अव्यवस्थाओं की भी कई तस्वीरें आपने सोशल मीडिया पर देखी होंगी, किस तरीके से खाने से लेकर विधायकों की एंट्री तक तक कितनी अव्यवस्थाएं इस इन्वेस्टर समिट में नजर आई। लेकिन एक एक चीज जो कांस्टेंट रही, जो स्थिर रही इस इन्वेस्टर समिट में, वो प्रधानमंत्री के कार्यक्रम से लेकर Rajasthan के मुख्यमंत्री, मंत्री और तमाम डेलीगेट्स जो आए थे, उस सब के बीच एक कॉमन नाम प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का दिखाई और सुनाई दिया। खैर, ये बात जो है मैंने अपने पहली INSIDE STORY में भी पहले दिन, इन्वेस्टर समिट के पहले दिन भी उठाया था कि क्या ये इन्वेस्टर समिट प्रधानमंत्री मोदी और खुद मुख्यमंत्री तक ही सीमित है क्या। खैर, इस पर आज नहीं जाएंगे, लेकिन बात यह कि इस इन्वेस्टर समिट में बतौर कृषि मंत्री किरोड़ीलाल मीणा शामिल हुए, तो क्या मंत्रिमंडल में वो शामिल हो गए हैं क्या? वो टकराव जो इतने दिनों से चला आ रहा था, चाहे एसआई भर्ती परीक्षा रद्द किए जाने की मांग को लेकर हो, इसके अलावा दौसा में जिस तरीके से हार हुई उपचुनाव में किरोड़ीलाल मीणा के भाई की, उसके बाद जिस तरह का उनका दर्द निकला कि उनकी पीठ में छुरा घोंपा गया, उनके साथ धोखा किया गया, वो तमाम तरह की चीज़ें। और CM Bhajan लाल से भी उन्होंने अपील की थी हाल ही के दिनों में कि वो अपना संवाद जो है वो बंद ना करें। एस सीआई कविता शर्मा के साथ जिस तरीके का एक पूरा सिनेरियो बना, उसमें भी बाबा किरोड़ी ऐसा लग रहा था कि अपनी ही सरकार के खिलाफ बगावत ठान बैठे हैं।
और ये ठसक लगातार चली आ रही थी। अब ये कैसे खत्म हो, इसकी तमाम जो चीज़ें हैं कवायद अंदर खाने चल रही थी। अब बाबा कुछ चीज़ों को नाराज़ थे। बाबा कहा जाता है, ये बताया जाता है अंदर की जो चीज़ें हैं, कई मामलों को लेकर मुख्यमंत्री और किरोड़ीलाल मीणा के बीच एक असहमति का स्वर था और असहमति के साथ साथ कहीं ना कहीं जूनियर और सीनियर इस बात का प्रभाव भी नजर आया करता था। अब खैर, आज जब शिवराज सिंह चौहान केंद्रीय मंत्री इस समिट में पहुंचे थे, उस वक्त बाबा ने इशारों इशारों में कह दिया कि देखिए, आपको मध्य प्रदेश में बाबा कहा जाता है, माफ कीजिएगा, मध्य प्रदेश में आपको मामा कहा जाता है तो Rajasthan में मुझे बाबा कहा जाता है। हालांकि ये हंसी टिटौली शिवराज सिंह चौहान के साथ की बाबा कर रहे थे, किरोड़ीलाल मीणा करते नजर आ रहे थे, लेकिन क्या है यह संदेश देने की कोशिश भी थी कि Rajasthan में बाबा किरोड़ीलाल मीणा की हैसियत बाबा वाली ही है। एक बार फिर से क्या उन्होंने मुख्यमंत्री की मौजूदगी में खुद के अस्तित्व और उनकी हैसियत का एक बार फिर से लठ गाड़ दिया, उन्हें बता दिया कि वो बाबा इस राजनीति के Rajasthan के थे, हैं और रहेंगे। या फिर ये पूरी बर्फ जो है वो पिघल रही थी, इन्वेस्टर समिट में शामिल हुए, थोड़ी नज़दीकियां मुख्यमंत्री से बढ़ी, संवाद बढ़ा और उस संवाद के जरिए ही तमाम गिले शिकवे जो हैं वो बाबा किरोड़ी और सीएम के बीच दूर हुए। अब दोनों बातों की संभावनाएं हैं, लेकिन इससे पहले आप देखिए, और इस कार्यक्रम में भी जब जब प्रधानमंत्री मोदी का कोई कार्यक्रम हुआ और प्रधानमंत्री मोदी जिस कार्यक्रम की धुरी रहे, उन कार्यक्रम में पूरी Rajasthan की बीजेपी एक नजर आई है। लेकिन Rajasthan बीजेपी के भीतर जो हलचल रही है, जिस तरह के मनमुटाव नेताओं के बीच में, और अब जो बाबा किरोड़ी और मुख्यमंत्री के बीच में जो मनमुटाव कहा जा रहा था, जो दूरियां बनती हुई कही जा रही थी, वो लगातार बनती हमने इस तरह के कार्यक्रमों के बाद देखी है। तो कुल मिलाकर ये कहना बड़ा मुश्किल है कि जो वो बर्फ थी वो बर्फ पिघल गई है। अब इस कार्यक्रम के बाद क्या बाबा एक बार फिर उन मुद्दों पर मुखर होंगे जिससे कि सरकार असहज होगी, चाहे वो एसआई भर्ती रद्द किए जाने की बात हो, उसकी मांग हो, जिस तरीके से एसआई भर्ती परीक्षा रद्द किए जाने की मांग को लेकर आंदोलन की एक स्क्रिप्ट भी लिखी जा रही है, एक नींव भी लिखी जा बनाई जा रही है, नींव तैयार की जा रही है। क्या उस नींव तैयार करने में बाबा किरोड़ी भी एक दो ईंट जोड़ते नजर आएंगे और ये जो टकराव और जो बर्फ है वो और ज्यादा सरकार और बाबा किरोड़ी के बीच जमती नजर आएगी, ये टकराव और बढ़ता नजर आएगा? ये ये सवाल है, क्योंकि पर्दे के पर्दे पर जो दिखाया गया इन्वेस्टर समिट के जरिए, उसकी उस समिट की धुरी में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी थे और इस कार्यक्रम में कोई भी एक तरीके से प्रधानमंत्री के सामने विलन की भूमिका में नहीं आना चाहता। अब देखिए, चाहे वसुंधरा राजे हों या फिर बीजेपी का कोई भी कद्दावर नेता, बाबा किरोड़ी को मिलाकर किसी ने भी लाइन से हटकर इस इन्वेस्टर समिट के बारे में बात नहीं की। पूरा ध्यान केंद्रित इन्वेस्टर समिट पर रहा। कहा गया कि यह बदलते Rajasthan की ही तस्वीर है। प्रधानमंत्री की तारीफ करते हर एक नेता नजर आए। जैसा मैंने पहले दिन कहा था, पूरे Rajasthan की राजनीति में फील गुड फैक्टर तीसरे दिन भी बना रहा। अब प्रधानमंत्री मोदी के धुरी वाले इस कार्यक्रम का अंत होते ही बीजेपी की आंतरिक और सरकार में जो आंतरिक कलह है, क्या उसकी एक बार फिर से शुरुआत हो जाएगी? यह सवाल। इसके अलावा रुख करते हैं ईआरसीपी को लेकर। एक मंत्री को पाकिस्तान याद आ गया, पंजाब सरकार याद आ गई। अब ईआरसीपी को लेकर देखिए किस तरीके से मध्य प्रदेश के साथ एमओयू जो अनुबंध जो है वो करार हुए, उसके बाद से बीजेपी लगातार ये दावा करती आई थी, लगातार Rajasthan सरकार ये दावा कर रही है कि देखिए कितना बड़ा काम जो है, जो इतने सालों से पूर्व की सरकारों में नहीं हो पाया, वो भजनलाल सरकार में हो गया। अब जो पानी की समस्या पूर्वी Rajasthan की है, चाहे वो पीने के पानी या सिंचाई के पानी की हो, वो दूर होगी। अगर ऐसा है तो फिर मंत्री जवाहर सिंह बेढ़म को पाकिस्तान की याद क्यों आ रही है? क्यों ईआरसीपी के सवाल को सवाल पर उन्हें पाकिस्तान का जिक्र करना पड़ रहा है? दरअसल सवाल जब ईआरसीपी को लेकर पूछा गया तो जवाहर सिंह बेढ़म ने कहा कि आम आदमी आम आदमी पार्टी का पाकिस्तान प्रेम, क्योंकि पंजाब सरकार का पाकिस्तान प्रेम क्यों खत्म नहीं होता, कि वो पाकिस्तान जाने वाले पानी को रोक देते हैं ताकि बाकी जो भारत के, कम से कम उत्तर भारत के राज्य हैं, उसका उसकी जो पानी की आपूर्ति है वो पूरी हो पाए। अब एक तरफ ईआरसीपी में जो अनुबंध मध्य प्रदेश की सरकार और बाकी सरकारों से हुए हैं, उसके जरिए कहा जा रहा है, ये दावा किया जा रहा है कि देखिए भाई, इतना बड़ा काम ईआरसीपी का जो अटका हुआ था वो हो गया और पानी के लिए हमने एक ऐतिहासिक कदम उठा दिया। दूसरे पाकिस्तान को याद करके पंजाब सरकार को फिर इसमें घसीट करके क्या एक मुखौटा या शील्ड तैयार की जा रही है कि अगर ईआरसीपी के जरिए भी वो टारगेट अचीव नहीं कर पाए तो फिर जनता को जवाब क्या देंगे? और ये जवाब देना पड़ेगा कि ईआरसीपी के मसले पर जवाहर सिंह बेढ़म को पाकिस्तान और पंजाब सरकार क्यों याद आ रही है। खैर, एक और सवाल था कटमुल्ला पर राजकुमार Roat क्यों परेशान हो गए। दरअसल कटमुल्ला शब्द का इस्तेमाल मैं इसलिए कर रहा हूं क्योंकि एक विश्व हिंदू परिषद की जो एक कार्यक्रम हुआ उसमें जो इलाहाबाद हाईकोर्ट के जज हैं उन्होंने कठमुल्ले शब्द का इस्तेमाल करते हुए इनको देश का दुश्मन करार दे दिया और वो वीडियो क्लिप राजकुमार Roat ने अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर शेयर करते हुए लगा कि इस तरह की भाषा अगर न्यायपालिका से जुड़े लोगों की रहेगी तो देश में दलित, अल्पसंख्यक, आदिवासी, इन लोगों के विकास उत्थान पर कौन ध्यान देगा। अब जिस तरह की भाषा का इस्तेमाल न्यायपालिका और न्यायपालिका इलाहाबाद हाईकोर्ट के जज करते इस वीडियो में नजर आ रहे हैं, उसको किसी तरीके से ठीक नहीं, लोकतंत्र में ठीक नहीं ठहराया जा सकता। लेकिन अब उन्होंने इस इस तरह की भाषा का इस्तेमाल किया जिसको कोट करते हुए राजकुमार Roat ने उन पर हमला किया है। अब ऐसे में कठमुल्ला शब्द पर राजनीति, Rajasthan की राजनीति में क्या कोई नई बहस छिड़ेगी, यह भी सवाल है। या फिर जिस तरह से Rajasthan ने हमेशा से धार्मिक धुरी पर, सांप्रदायिकता की धुरी पर राजनीति को रिजेक्ट किया है, क्या आगे भी Rajasthan उसी तरीके से सांप्रदायिकता और धार्मिक सेंटिमेंट पर इस बार भी Rajasthan उसको डिनाई करता नजर आएगा, या फिर इस पर Rajasthan में एक नया राजनीति का डीएनए एस्टेब्लिश करने की कोशिश की जा रही है? सवाल, आप भी इस मामले पर क्या सोच रहे हैं, क्या विचार कर रहे हैं, कमेंट करके हमें जरूर बताइएगा। INSIDE STORY का वीडियो और जानकारी आपको कैसी लगी यह भी आप कमेंट में हमें लिख सकते हैं। कमेंट बॉक्स आपके लिए खुला हुआ है, अपने अपनी बात, अपना सवाल, अपने विचार कमेंट बॉक्स के जरिए आप हम तक पहुंचा सकते हैं। खैर, Rajasthan से जुड़ी और भी तमाम खबरों को सबसे पहले जानने के लिए सब्सक्राइब जरूर करिए TV9 Rajasthan. नमस्कार।